उत्तरप्रदेश के हापुड के एक गाउं में जमीनी विवाद को लेकर खूनी संघर्ष का मामला सामने आया है जहां पुरानी रंजिश को लेकर एक ही परिवार के लोगों पर कुछ दबंगों ने धारदार हतियारों से हमला कर दिया और दोनों पक्षों में जम कर लाठी डंडे चलाए गए इस विवाद में कई लोग खायल हो गए है तो आपके साथ माल पिट हुई है कितने लोग खायल है कितने लोग खायल है इसमें लोग जो चार गायल है तो इनको रेफर भी किया जा रहा है क्या मेरेट के लिए रेफर किया जाए इसका नाम है इसका नाम है जहीर कितने लोग घायल जो मार पीठ ही है यह पांच-छे लोग है और वह मारने वाले बहुत सारे हैं कि चीसे वार क्या है इनका तरवार चलाई है फल से चलाए है जब को छोड़ी है कैसी थोड़ी पहले है यहां पर चार लोग हम इसके वारा लाइड है इनके च्रब में चोटे इनके गाउं में आपसी रंजिस के कारण बढ़ा हुए थी इसका नाम इम्रान है इसके जहरा सब्सक्राइब है जहरा सिंदिय है इसको अपने प्राफियों आपको बता दें कि इस खूनी संघर्ष की सूचना पुलिस को मिली तो मौके पर पुलिस पहुँची और घायलों को सरकारी अस्पताल में भरती कराया वहें इसमें एक यूवक की हालत गनभीर बताई जा रही है हाप और से न्यूज के लिए शारुकान की रिपोर्ट